नमस्कार दोस्तों, GRY 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज हम कंप्यूटर के फंडामेंटल के क्वेश्चन करने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के दृष्टि से। तो सबसे पहला क्वेश्चन, वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को स्वीकार कर सकती है और डेटा प्रोसेस करती है तथा आउटपुट उत्पन्न करती है और परिणामों को भविष्य में प्रयोग के लिए स्टोर करती है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट का सही आंसर है वो है यहाँ पे कंप्यूटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर के संबंध में कंप्यूटर के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो एक यह एक लॉजिकल मशीन है और सूचना प्रोसेस करती है, इससे जो भी सूचना स्टोर की है उस पहुंच सकता है, इसमें कोई भी भावावेग नहीं होता है, इसकी अपनी कोई भी भावना या चाहत नहीं होती, यह एक अप्रतिबंधित ढंग से अपनी सूचना तक पहुंचाता है। तो यहाँ पे ये जो सही आंसर है इसका सेकंड का डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके कंप्यूटर के सभी कंपोनेंट या तो डैश डैश हैं। तो यहाँ पे सभी कंपोनेंट जो होता है वो क्या होता है, hardware and software. Next, in computer users are also now, computer में यूजर को भी कहा जाता है, तो कंप्यूटर को यूजर को कहा जाता है ह्यूमन वेयर। तो इसका सही आंसर है ए। फाइव नंबर क्वेश्चन, प्रोग्राम के निर्देशों को बाइनरी में दर्शाया गया है और डैश डैश में संग्रहित किया गया है, जिसमें वे सीपीयू द्वारा प्राप्त डिकोड और निष्पादित किए गए हैं। तो पांचवें का सही आंसर है यहाँ पे ए, कौन से मेमोरी में। फिर आता नेक्स्ट, कोई भी व्यक्ति कंप्यूटर साक्षर कहलाता है यदि वो सक्षम हो केवल। तो सिक्स का सही आंसर है यहाँ पे आवश्यक एप्लीकेशनों को चलाने में, तो रन नीड बेस एप्लीकेशन। तो सही आंसर है इसका सिक्स का ए। नेक्स्ट, एक डैश डैश दिखाता है कि कैसे परिचालन विशेषताओं को एक साथ जोड़ा जाता है तथा कंप्यूटर को साकार करने में योगदान देता है। तो सातवें का सही आंसर है यहाँ पे डी, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन। एक कंप्यूटर सिस्टम की वैचारिक डिजाइन और मौलिक परिचालन संरचना है। तो यहाँ पे इसका होता है सही आंसर डी, कंप्यूटर आर्किटेक्चर। निम्नलिखित में से कौन सा बायोस का सही पूर्ण रूप है? बायोस की यहाँ पे जो फुल फॉर्म होती है basic input output system, basic input output system. इसका सही आंसर है सी। नाइन्थ का हो गया सी। नेक्स्ट, आपके सिस्टम को बूट करने के बारे में निर्देश इसमें संग्रहित किए जाते हैं। तो बूट करने के लिए जो निर्देश, जो इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं वो जो दिया जाता है बायोस में, basic input output system. Next, computer chips के निर्माण में किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? कंप्यूटर चिप्स जो होते हैं उसमें जो यूज किया जाता है उससे किया जाता है सिलिकॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी चौथी पीढ़ी के ट्वेल्व नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी चौथी पीढ़ी की प्रोग्रामिंग भाषा है? फोर्थ जनरेशन की जो प्रोग्रामिंग जो भाषा होती है वो होती है यहाँ पे एसक्यूएल, स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। तो बारहवें का आंसर है सी। नेक्स्ट, एक संगणक के घटकों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे आप आराम से इस क्वेश्चन को रीड करना है, यहाँ पे बड़ा क्वेश्चन है, बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे तेरहवें का जो सही आंसर होगा यहाँ पे डी होगा, वन टू थ्री और four. Forty number, process data is now as, process data को किस रूप में जाना जाता है? तो प्रोसेस डेटा को किस रूप में जाना जाता है? Information. Next, what is full form for USB? USB की जो स्टैंड है यूनिवर्सल सीरियल बस। तो यहाँ पे जो पंद्रहवें का जो सही आंसर है यहाँ पे बी है, यूनिवर्सल सीरियल बस। तो यहाँ पे ये बस होगा B U S, printing mistake हो गई। सोलह number question, which of this is not a hardware component, इनमें से कौन सा हार्डवेयर का कंपोनेंट नहीं है? तो यहाँ पे देख सकते हो हार्डवेयर जो होता है इसमें से ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है जैसे विंडो सेवन, विंडो एट वगैरह वो है, तो उसके अंतर्गत आता है। तो ये जो होता है हार्डवेयर के अंतर्गत नहीं आता है। तो सोलहवें का आंसर है बी। कंप्यूटर में एक शब्द का आकार होता है, कंप्यूटर में the size of the word in computer is, computer में एक शब्द का आकार जो होता है वो होता है यहाँ पे fix in computer but various among different computer. एक कंप्यूटर में निश्चित है लेकिन विभिन्न कंप्यूटर के बीच भिन्न होता है। तो सत्रहवें का सही आंसर है डी। निम्नलिखित में कौन से सीपीयू के घटक हैं? तो सीपीयू के जो घटक होते हैं वो होते हैं एएलयू और कंट्रोल। सीपीयू का पूरा नाम, सीपीयू की पूरी फुल फॉर्म जो होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, उन्नीसवें का ए। निम्न में से कौन सी सीपीयू को आंतरिक भंडारण प्रदान करता है? तो बीसवें का सही आंसर है ए रजिस्टर। इक्कीसवां, संपादित किए जाने वाले चार कार्य क्रमशः प्राप्त करना और कुशल परिवर्तन एवं उत्पादन मतलब परिमाण प्रदान करना। तो ट्वेंटी वन का सही आंसर है यहाँ पे बी, डिकोड करना। पोर्ट डिजिटल कैमकोर्स ब्रा हार्ड डिस्क तथा अन्य युक्तियों को जो उच्च हस्तांतरण दरों से लाभान्वित हो सकती है को संयोजित करने के लिए फाइलों को हस्तांतरित करने हेतु प्रयुक्त होता है। तो यहाँ पे जो पोर्ट यूज की जाती है ट्रांसफ़र करने के लिए, तो ट्वेंटी टू का जो होता है फायरवेयर, फायर वायर, बाईसवें का डी। तेईसवा, डेटा प्रोसेस चक्र में कौन सा क्रम सही है उसको पहचानना है। तो तेईसवें का सही आंसर है यहाँ पे डी, इनपुट स्टेट, प्रोसेसिंग, फिर स्टोरेज और फिर आउटपुट। चौबीसवा, निम्नलिखित में से सीपीयू का कौन सा घटक सिस्टम को सीधे ही एग्जीक्यूट करने के लिए जिम्मेदार होता है? तो चौबीसवें का सही आंसर है यहाँ पे बी, कंट्रोल यूनिट। निम्नलिखित में से कौन सा वेध पैमाना सीपीयू की गति को नहीं दर्शाता है? तो 25 का जो सही आंसर है यहाँ पे डी, बाइट।
M I P S का अर्थ, एम आई पी एस का जो फुल फॉर्म स्टैंड जो होती है ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर है यहाँ पे B million instruction instruction per second. Twenty seven accumulator is integral component of, accumulator का समकालिक घटक है। ट्वेंटी सेवन का सही आंसर है यहाँ पे ए सी पी यू। सी निम्नलिखित में से कौन सा सेंट्रल प्रोसेस यूनिट का भाग नहीं है? जो सीपीयू का जो भाग नहीं है वो है यहाँ पे random access memory RAM. Program counter register एक अनिवार्य भाग है, तो यहाँ program counter register integral part. तो ट्वेंटी नाइन का जो सही आंसर है यहाँ पे सी केस मेमोरी। निम्नलिखित में से किस मेमोरी में सीपीयू की सीधी पहुँच एक्सेस होती है? सीधी पहुँच मतलब डायरेक्ट एक्सेस जो करता है, तो थर्टी का सही आंसर है यहाँ पे ए रैम। निम्नलिखित में से सीपीयू का कौन सा भाग एलयू क्रियाविधि के दौरान अस्थायी रूप से आंकड़ों का संग्रह करता है? अस्थायी मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं टेम्पररी स्टोर जो होता है। थर्टी वन का सही आंसर है सी रजिस्टर। निम्नलिखित में कौन सा विकल्प सीपीयू मेमोरी में शामिल नहीं है? सीपीयू मेमोरी में जो शामिल नहीं है वो है scratch pad and memory and cache memory.
पैंतीस नंबर जो क्वेश्चन है कि program counter register store the, तो काउंटर पे का रजिस्टर भंडार होता है। तो यहाँ पे सबसे पहला जो आंसर है इसका आंसर है C, address of the next instruction to be executed. Next, computer की दुनिया शून्य और एक निर्मित से एक से निर्मित है। ये इन शून्य और एक को भंडारित करने के लिए प्रोसेसर के अंदर लगाया जाता है। तो प्रोसेसर के अंदर क्या लगाया जाता है? यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगाया जाता है। Next thirty five, CPU consist of, CPU में होता है। तो अब सीपीयू में क्या होता है यहाँ पे, तो सीपीयू में जो होता है अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट, रजिस्टर और कंट्रोल यूनिट। सीपीयू के अंदर एएलयू, सीयू और रजिस्टर, ये तीनों यहाँ पे कंसिस्ट होते हैं। Next thirty five, high power micro processor are, उच्च गति का जो माइक्रो प्रोसेसर है वो कौन सा है वो बताना है। तो थर्टी सिक्स का जो आंसर है यहाँ पे D, Pentium second, Pentium second and third और पेंटियम और पेंटियम प्रो। नेक्स्ट, एक ऐसा डिवाइस जो कंप्यूटर से कनेक्टेड होता है लेकिन कोर कंप्यूटर आर्किटेक्चर का भाग नहीं है, उसे हम क्या कहते हैं? तो यहाँ पे यहाँ थर्टी सेवन का जो सही आंसर है यहाँ पे C, peripheral device. Next, computer को दिए गए आदेश के क्रियान्वयन की क्षमता निम्नलिखित में किसमें है? तो यहाँ पे आदेश जो ऑर्डर दिया जाता है थर्टी एट का सही आंसर है यहाँ पे C, arithmetical logical unit. Next, PGA graphics card, तो यहाँ पे ये पीजीए ग्राफिक्स कार्ड की जो फुल फॉर्म जो होती है थर्टी नाइन का सही आंसर है यहाँ पे A, professional graphics array. Next, एक कंप्यूटर की मेमोरी अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट और इनपुट आउटपुट डिवाइस को बताता है कि किसी कार्यान्वयन के इंस्ट्रक्शन को कैसे प्रतिक्रिया देना है। तो चालीस का सही आंसर है यहाँ पे सी, कंट्रोल यूनिट।
तारों का सेट माइक्रो प्रोसेसर और मेमोरी के साथ आता है, जिसके माध्यम से डेटा फ्लो को कहा जाता है। तो यहाँ पे डेटा फ्लो को जो कहा जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, डेटा बस। तो इकतालीसवें का सही आंसर है डी। फोर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कंप्यूटर का कौन सा भाग केंद्रीय नाड़ी तंत्र कहलाता है? तो केंद्रीय नाड़ी तंत्र जो होता है वो होता है यहाँ पे कंट्रोल यूनिट। तो इसका फोर्टी टू का सही आंसर है डी। नेक्स्ट, कंप्यूटर के प्रमुख हिस्से से जुड़े एकीकृत सर्किट को कहा जाता है। तो एकीकृत सर्किट को कहा जाता है यहाँ पे मदरबोर्ड। फोर्टी थ्री का सही आंसर है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन कंप्यूटर के किसी एक घटक से दूसरे घटक तक विभिन्न कमांड या कंट्रोल सिंगल सिग्नल प्रसारित करता है? तो 44 का जो सही आंसर है यहाँ पे कंट्रोल बस। एस ए साटा और आईडी क्या है? तो ये एक केबल का नाम है साटा और आईडी। तो यहाँ 45 का जो आंसर है यहाँ पे सी, हार्ड ड्राइव के प्रकार, क्योंकि इससे हार्ड डिस्क वगैरह जो होती है कनेक्ट की जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा मूल ऑपरेशन कंप्यूटर द्वारा किया जाता है? तो यहाँ जो बेसिक ऑपरेशन जो कंप्यूटर द्वारा किया जाता है वो होता है यहाँ पे अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, स्टोरेज। तो यहाँ पे इसका सही आंसर है डी। नेक्स्ट, किस परिस्थिति में न्यूनतम बिजली की खपत होती है? न्यूनतम बिजली की जो खपत होती है वो होती है यहाँ पे शट डाउन में। 48, संसार का पहला गणना यंत्र कौन सा था? संसार का पहला गणना यंत्र जो था वो था अबेकस। निम्नलिखित में किस भाषा से कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति हुई? तो यहाँ कंप्यूटर शब्द की जो डिराइव जो हुआ है 49 का जो सही आंसर है यहाँ पे बी, लैटिन भाषा। चार्ल्स बेबेज द्वारा डिजाइन किया गया प्रथम यांत्रिक कंप्यूटर, जो प्रथम यांत्रिक यांत्रिक जो कंप्यूटर है तो वो था अपना एनालिटिक इंजन। तो 50 का सही आंसर है यहाँ पे बी। 51, कंप्यूटर का जनक किससे कहा जाता है? कंप्यूटर का जनक कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को। वाणिज्यिक उपयोग के लिए उपलब्ध कराया गया पहला कंप्यूटर था, वाणिज्यिक कॉमर्शियल यूज के लिए। तो 52 का सही आंसर है यहाँ पे सी, यूनिवैक। किसने संग्रहित कार्य के कार्यक्रम की अवधारणा दी जिसमें कार्यक्रम और संसाधित किए जाने वाले डेटा एक ही मेमोरी में संग्रहित किया जाता है? तो 53 का जो सही आंसर है यहाँ पे ए, जॉन वॉन न्यूमन। भारत का पहला कंप्यूटर कहाँ स्थापित किया गया था? तो भारत का पहला कंप्यूटर था जो भारतीय सांख्यिकी संस्थान कलकत्ता में। सही आंसर डी। भारत में प्रथम कंप्यूटर कहाँ प्रतिस्थापित या इंस्टॉल किया गया? तो 55 का सही आंसर है यहाँ पे B, Indian statistical institute Kolkata के अंदर। किस शहर में भारत का पहला डाकघर एटीएम खोला गया? डाकघर जो एटीएम खोला गया है वो खोला गया था बॉम्बे के अंदर। वैक्यूम ट्यूब को कंप्यूटर की कौन सी पीढ़ी द्वारा इस्तेमाल किया गया था? तो कंप्यूटर जो वैक्यूम ट्यूब जो था वो अपने फर्स्ट जनरेशन में यूज की गई थी। 57 का सही आंसर है ए। 58 कंप्यूटर जनरेशन का फर्स्ट से फाइव का सही अनुक्रम बताना है। तो फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब यूज होती थी, सेकंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर, फिर इंटीग्रेटेड सर्किट, फिर वीएलएसआई, फिर माइक्रो प्रोसेसर, फिर यूएलएसआई और माइक्रो प्रोसेसर। तो इसका सही आंसर है ए। 59 आयनिक और इडवेक आदि पीढ़ी के कंप्यूटर के उदाहरण हैं। तो ये जो 59 का जो सही आंसर है यहाँ पे डी, ये फर्स्ट पीढ़ी के एग्जाम्पल है। Vacuum tube transistor vacuum tube transistor से स्थानांतरित किए गए थे। अब वैक्यूम ट्यूब से रिप्लेस किससे किया गया था ट्रांजिस्टर में? तो वो जो किया गया था वो सेकेंड जनरेशन के अंदर किया गया था। आईसी के वर्गीकरण का आधार है, तो आईसी के वर्गीकरण का जो आधार है वो है यहाँ ट्रांजिस्टर की संख्या। 61 का ए। 62 किस कंप्यूटर जनरेशन जनरेशन ने आईसी को वीएलएसआई सर्किट में बदल दिया? आईसी से वीएलएसआई में जो बदला गया वो किसमें बदला गया? फोर्थ जनरेशन के अंदर। निम्न में से कौन से वर्ग के कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग करते हैं? तो माइक्रो प्रोसेसर का जो प्रयोग करते हैं वो करते हैं फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर के अंदर। 64 मेमोरी का आकार और प्रदर्शन के आधार पर किसी प्रकार के कंप्यूटर को बग आयरन के रूप में जाना जाता है। तो बग आयरन के रूप में किसे जाना जाता है? वो होता है मेन फ्रेम कंप्यूटर। सबसे पहला मिनी कंप्यूटर था, सबसे पहला जो मिनी कंप्यूटर था वो था पीडीपी एट। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का पहला लैपटॉप कंप्यूटर बाजार में लाया गया? तो विश्व में पहला लैपटॉप तो वो था इप्सन। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एडम ऑसबर्न ने प्रथम स्वभाव अभिज्ञान फर्स्ट पोर्टेबल कंप्यूटर विकसित किया गया। इयान विल्मर प्रथम फर्स्ट क्रोडनशिप की उत्पत्ति की। तो उपरोक्त कथनों में कौन सा इसमें सही है? तो 67 का सही आंसर है सी, दोनों यहाँ पे सही है। पोर्टेबल या निजी कंप्यूटर जो आपकी गोद में रखने लायक छोटा सा होता है उसे हम क्या कहते हैं? पीडीए, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। तो 68 का सही आंसर है, सॉरी यहाँ पे ये सबसे छोटा है तो उससे बोलते हैं नोटबुक। 68 का सही आंसर है ए।
और पीडीए जो होता है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट होता है, जो हैंड हेल्ड कंप्यूटर होता है। नेक्स्ट, भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कौन कहलाता है? भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक विजय भाटकर। सुपर कंप्यूटर की एक श्रृंखला है जिसे पुणे भारत में centre for development of advance computing C DAC के द्वारा बनाया गया और असेंबल किया गया। तो यहाँ से सेवेंटी जो आंसर है इसका परम। सेवेंटी वन, परम पदम जो हाल में चर्चा का विषय था, तो ये भारत द्वारा विकसित पहला सुपर कंप्यूटर था। भारत द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर का एक नाम है, तो इसका सही आंसर है बी। क्वेश्चन सेवेंटी टू, निम्नलिखित में से 1976 वर्ष में विकसित सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर कौन सा था? तो सुपर कंप्यूटर जो था सर्वप्रथम 1976 का वो था B Cray first, C R A Y Cray first. Next, which of the following is an input device? निम्नलिखित में से कौन से इनपुट डिवाइस है? तो यहाँ पे जो इनपुट डिवाइस है माउस, कीबोर्ड और स्कैनर, ये तीनों इनपुट डिवाइस होते हैं। इसका आंसर होगा डी। स्कैनर के अंदर आपको ध्यान रखना है O C R, O M R, B C R और M I C R. Seventy four, which device send information to a computer system for processing? कौन सा डिवाइस कंप्यूटर सिस्टम को प्रोसेसिंग के लिए सूचना भेजता है? प्रोसेसिंग के लिए जो सूचना भेजता है उसे हम बोलते हैं इनपुट। क्यों सूचना जो इनपुट का मतलब कोई भी इंफॉर्मेशन जो होती है कंप्यूटर के अंदर जाती है। Next, the device that a physical image into the digital one is called. वे कौन सा उपकरण है जो एक भौतिक छवि को डिजिटल में बदल देता है? तो भौतिक छवि को डिजिटल में जो कन्वर्ट करता है उसे हम बोलते हैं scanner. Next, which among the following input device consist of a stick which pivot on a base and report its angle और डायरेक्शन ऑफ द सीपीयू. निम्नलिखित इनपुट उपकरणों में से किसी एक छड़ी होती है जो एक आधार पर घूमती है और सीपीयू को इसके कोण या दिशा की रिपोर्ट करती है। तो इसका सही आंसर होगा यहाँ पे बी लाइट पेन। सॉरी, इसका सही आंसर है यहाँ पे डी जॉयस्टिक, क्योंकि एक छड़ी होती है जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो तो इस तरह हैंडल होता है जिसमें लेफ्ट राइट टॉप बॉटम यहाँ पे घुमा सकते हैं। जॉयस्टिक जो होता है गेम खेलने के लिए यूज किया जाता है। Seventy seven, a mouse, track ball and joystick are example of. तो माउस, ट्रैक और जॉयस्टिक, तो ये सारे जो होते हैं वो पॉइंटिंग डिवाइस होते हैं। तो सेवेंटी सेवन का ए।
नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? कॉर्डलेस माउस कंप्यूटर से भौतिक रूप से जुड़ा नहीं है। कॉर्डलेस माउस कंप्यूटर के साथ संचार करने के लिए इंफ्रारेड या रेडियो तरंगों पर निर्भर करता है। तो 78 का सही आंसर है सी, ना तो फर्स्ट ना ही सेकंड। तो 78 का आंसर होगा सी। निम्न में से कौन सा इनपुट यूनिट से नहीं जुड़ता है? तो यहाँ पे 79 का जो सही आंसर है यहाँ पे सी, एक बाइनरी डेटा मानव द्वारा पढ़े जाने रूप में बदला जाता है उसे प्रयोक्ता समझ सकता है। तो ये जो होता है इनपुट यूनिट नहीं जुड़ता है। Next, the technology of scanning that recognise hand written text and printed text. Scanning की वो तकनीक जो हाथ से लिखे पाठ्य और प्रिंटेड मुद्रित पाठ्य पहचानती है। तो 80 का सही आंसर होगा यहाँ पे C, O C R optical character reader, O M R optical mark reader, B C R bar code reader और M I C R magnetic ink character reader, जिसका बैंक में यूज किया जाता है। कंपटीशन एग्जाम में आंसर शीट चेक करने के लिए ओ एम आर शीट और बी सी आर जैसे रिटेलर शॉप वगैरह होती है, प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन के लिए बार कोड यूज किया जाता है। 81 for reading a candidate choice in multiple choice question which of the following input device is generally use. बहुविकल्पिक प्रश्नों में उम्मीदवार के लिए। तो यहाँ आप देख सकते हो, तो यहाँ पे जो कंपटीशन एग्जाम होता है मल्टीपल जो क्वेश्चन होते हैं उसके चेक के लिए ऑप्टिकल मार्क रीडर। 81 का सही आंसर आएगा C. Next, the default layout of the most keyboard is called. तो कीबोर्ड का जो डिफ़ॉल्ट लेआउट जो होता है वो होता है QWERTY, Q W E R T. Mouse का क्लिक लॉक गुण, the click lock property of the mouse. तो 83 का सही आंसर है यहाँ पे D, allow a drag without holding mouse button. निम्नलिखित इनपुट उपकरणों में से कौन सा डिस्प्ले स्क्रीन पर ऑब्जेक्ट का चयन करने के लिए एक प्रकाश संवेदनशील डिटेक्टर का उपयोग करता है? तो यहाँ पे 84 का सही आंसर होगा B, light pen. 85 input device analogue सूचना को डिजिटल रूप में परिवर्तित करता है, जिसका उपयोग ड्राइंग और इमेज में सुधार या बदलाव करके जैसे बारीक काम करने के लिए किया जाता है। तो 85 का सही आंसर होगा यहाँ पे C, digital digitizer. Keyboard is use, keyboard का प्रयोग किया जाता है। कीबोर्ड का प्रयोग जो किया जाता है शब्द संख्या डालने, कंप्यूटर कमांड देने के लिए। तो सही आंसर होगा इसका A. 87 parallel port usually are not used to connected. तो यहाँ पैरेलल का जो नो कनेक्टेड करना है तो जो यूज़ नहीं किया जाता है वो बताना है। तो यहाँ पे पैरेलल में जो 87 जो है इसका सही आंसर होगा मॉडम। मॉडम को कनेक्ट नहीं किया जाता, बाकी सबको किया जाता है। कीबोर्ड और विजुअल डिस्प्ले यूनिट के संयोजन के लिए कहा जाता है। तो the a combination of keyboard the visual display unit is called. 88 का सही आंसर होगा सी, टर्मिनल।
Eighty nine, which key delete the character of the left of the cursor. Left side के करेक्टर को डिलीट करने के लिए यूज किया जाता है बैक स्पेस, और डिलीट जो होता है राइट साइड के करेक्टर को डिलीट करता है। तो इसका सही आंसर है बी 89 का। और पिछले कुछ वीडियो में मैंने होम रिलेटेड एक क्वेश्चन दिया था। तो होम जो होता है ये जो होता है लाइन के स्टार्टिंग में लाने के लिए, और एंड की होती है जो लाइन के एंड में कर्सर को मूव करने के लिए यूज किया जाता है। यदि हम इसी के साथ यदि कंट्रोल ऐड करते थे तो पैराग्राफ के स्टार्टिंग और पैराग्राफ के एंड में लाने के लिए। Next 90, keyboard, keyboard computer keyboard में arrow keys, home key, end key, page up, page down key किस श्रेणी में रखी जाती है? तो 90 का सही आंसर होगा यहाँ पे डी। तो यहाँ एरो की कह रहा है, home key, end key, page up, page down, computer keyboard are classified. तो 90 का जो सही आंसर होगा यहाँ पे नेविगेशन की, क्योंकि ये सारी जो होती है डायरेक्शन बताती है। क्यों एरो की जो होती है इस तरीके से, होम की यहाँ पे देख सकते हो, होम दे रखा होगा, एक एंड they रखा होगा, पेज अप और पेज डाउन ऊपर नीचे करने के लिए होती है, इसलिए यहाँ पे इसका आंसर आएगा नेविगेशन की। कंट्रोल शिफ्ट और ऑल्ट आर कोल्ड, तो ये जो की होती है एडजस्टमेंट की होती है 91, तो 91 का सही आंसर होगा ए। 92, निम्नलिखित में कौन सा इनपुट डिवाइस पॉइंटिंग डिवाइस का एक उदाहरण है? तो 92 का सही आंसर है यहाँ पे सी, पॉइंटिंग डिवाइस जैसे माउस है, mouse, joystick, touch pen, touch screen, ये सारे जो होते हैं पॉइंटिंग डिवाइस होते हैं। निम्न में से माउस की कौन सी श्रेणी जो माउस की मूवमेंट का पता लगाने के लिए लेज़र का उपयोग किया जाता है? लेज़र का जो उपयोग किया जाता है वो किया जाता है ऑप्टिकल माउस के अंदर। Which of the following use the banking industry for faster processing of large volume of cheque? अब चेक के लिए जो बैंक में जो यूज किया जाता है वो किया जाता है M I C R, magnetic ink character recognise या reader. 95, Which of the following device to use to recognize of the pre-specified type of mark and pencil mark? तो mark by the pencil mark जो पेंसिल होता है वो होता है O M R, optical mark reader. तो 95 का सही आंसर है यहाँ पे डी। 96, माइक्रोफोन यंत्र द्वारा निम्नलिखित में कौन सा कार्य या संचालन किया जाता है? तो फंक्शन ऑफ बताना अपने माइक्रोप्रोसेसर डिवाइस माइक्रोफोन का। तो माइक्रोफोन जो होता है एक इनपुट डिवाइस होता है। 96 का सही आंसर होगा डी, मानव बातचीत को विद्युत तरंगों को परिवर्तित करना, मतलब convert the human speech into the electric signal. निम्नलिखित का मिलान करना है सॉफ्टवेयर। तो यहाँ सॉफ्टवेयर जो होता है वो होता है यहाँ set of program. Input device जैसे यहाँ देख सकते हैं ये इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस स्पीकर और एसएसडी एक सेकेंडरी स्टोरेज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 97 का ए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग पेन के द्वारा मशीनी गतिविधि से कागज़ पर बहुत बड़े या कॉम्प्लेक्स लाइन आर्ट को प्रिंट करने के लिए किया जाता है? तो बड़े कॉम्प्लेक्स प्रिंट करने के लिए किसका यूज किया जाता है? प्लॉटर का। निम्नलिखित में कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है? तो यहाँ पे आउटपुट डिवाइस जो है प्लॉटर, जो पोस्टर मैप वगैरह जो प्रिंट निकाला जाता है प्लॉटर के थ्रू निकाला जाता है। 99 का सही आंसर है बी। निम्नलिखित में कौन सा एक मॉनिटर का टाइप नहीं है? तो यहाँ पे मॉनिटर के जो टाइप नहीं है वो बताना है। तो 100 का सही आंसर है यहाँ पे बी, हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया, ये एक केबल का नाम है। यहाँ पे T F T thin film transistor, C R T cathode ray tube और ये एल डी सी मॉनिटर है। यहाँ एल ई डी होगा या फिर एल सी डी होगा। नेक्स्ट 100 के बाद 101, मॉनिटर पर स्क्रीन पर जब कोई अन्य एप्लीकेशन नहीं चल रही हो तो क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे जो अन्य एप्लीकेशन नहीं चल रही हो तो कहाँ मतलब क्या कहा जाता है, वो होता है 101 का सही आंसर होगा C, desktop. Print device resolution are measured in, print device resolution को किस प्रकार मापा जाता है? तो रेजोल्यूशन को जो मापा जाता है वो मापा जाता है डॉट पर इंच में, डीपीआई में। Next, a pixel is, pixel क्या है? पिक्सल जो होता है पिक्चर का सबसे छोटा रेजोल्यूशन का भाग होता है। तो आंसर सी। 104, विंडोज में क्यू में पड़े प्रिंट कार्यों को आप कैसे रद्द कर सकते हैं? तो 104 का सही आंसर होगा ए, डबल क्लिक करके या राइट क्लिक करके वहाँ से रिमूव करना। वीजीए का पूरा नाम, वीजीए की फुल फॉर्म वीडियो ग्राफिक्स एरे, इसकी सही आंसर होगा डी। शब्द गीगा फ्लॉप्स क्या इंगित करता है? तो 106 का सही आंसर है यहाँ पे डी, टू मल्टीप्लाई टू की पावर थर्टी चल बिंदु सक्रिय फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशन प्रति सेकंड की दर से निष्पादित कर सकती है।
अस्काई इज, अस्काई का पूर्ण नाम क्या है? अस्काई का पूरा नाम है American standard code for information interchange. तो फर्स्ट का सही आंसर है यहाँ पे C, American standard code for information interchange. ASCII का कोड जो होता है वो होता है 8 बिट। नेक्स्ट, अस्काई कोडिंग ने कंप्यूटर के उपयोग के लिए अंग्रेजी वर्णमाला एवं चिन्ह और द्विआधारी कूट को निश्चित किया, जो विश्व के करीबन सभी भाषाओं के लिए कोड अधिक चिन्हों को भी निश्चित करता है तथा नए मानक को कहते हैं। तो यहाँ जो 108 का सही आंसर होगा वो होगा यूनिकोड। नेक्स्ट, अस्काई सेवन एक सेवन बिट कोड और है तो वो विशिष्ट रूप से अधिकतम वर्णों के रूप में निरूपित कर सकता है। तो 109 का सही आंसर है 128। अस्काई यदि सेवन बिट हो तो।
एक सौ दस E B C D I C का पूर्ण नाम। तो एक सौ दसवें का सही आंसर है यहाँ पे C extended binary coded decimal interchange code. Next Unicode use, तो यूनिकोड जो होता है कितने बिट का होता है? यूनिकोड जो होता है वो होता है सोलह बिट का। अस्काई जो होता है वो होता है एट बिट का। आईपी जो होता है वो होता है थर्टी टू बिट का। Next BCD coding scheme use the bit code decimal digit, तो बिट्स कोड दशमलव अंकों में बीसीडी कोडिंग स्कीम का उपयोग करता है। तो एक सौ बारहवें का सही आंसर है यहाँ पे ए फोर बिट्स। तेरहवा, एक सर्किट को डिजाइन करने में शामिल एवं उस प्रक्रिया का नाम क्या है जो माइक्रो प्रोसेसर यूनिट सिग्नल की मेमोरी की आवश्यकता में मेल खाता है? तो एक सौ तेरहवें का सही आंसर है यहाँ पे D interface. ROM, describe the ROM, तो रोम की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है रीड ओनली मेमोरी। तो इस एक सौ चौदह का सही आंसर रहेगा ए। नेक्स्ट, एक प्राथमिक मेमोरी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो प्राथमिक मेमोरी जो होती है प्राइमरी मेमोरी, तो प्राइमरी मेमोरी के बारे में डिस्कस करना है। तो इसका सही आंसर होगा D, D RAM, dynamic memo dynamic random access memory. तो ये एक गतिशील मेमोरी होती है। और बायोस की full form basic input output system, O T P one time password, ROM read only memory. तो यहाँ पे इसका सही आंसर है डी। नेक्स्ट, वह उस समय के बीच जहाँ पढ़ने लिखने के आदेश को स्मृति में जारी किया जाता है उसे कहते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है the between the time at which read and write command give the memory at the time when जब next instruction can be issued to the memory is called. तो एक सौ सोलहवें का सही आंसर है यहाँ पे ए एक्सेस टाइम। निम्नलिखित में कौन सी कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति है? तो एक सौ सत्रह का सही आंसर हो गया यहाँ पे सी, क्योंकि लाइट जाने के बाद इसमें डेटा सेव नहीं रहता है। तो वॉलेटाइल जो मेमोरी होती है वो कौन सी होती है? रैम। नॉन वॉलेटाइल मेमोरी जो होती है वो होती है ROM. Next, which of the following not characterised of RAM. RAM की इसमें विशेषता नहीं है। तो एक सौ अठारहवें का सही आंसर है D smaller. Example of volatile memory, तो वॉलेटाइल मेमोरी जो होती है वो होती है यहाँ पे रैम। इकाई प्रोसेसर की नकल करने में सक्षम है और वो वास्तव में प्रोसेसर से सिस्टम को नियंत्रित करने के लिए इकाई प्रोसेसर की एक नकल करने में सक्षम है और वास्तव में प्रोसेसर से सिस्टम को नियंत्रित करने के लिए यूज किया जाता है। तो एक सौ बीस का सही आंसर है यहाँ पे डी डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस, जिसे हम बोलते हैं डी एम ए। नेक्स्ट, एस स्थिर रैम और गतिशील रैम से तेज क्यों होती है? तो यहाँ एक सौ इक्कीस का सही आंसर होगा यहाँ पे सी, एस रैम को रिफ्रेश की ज़रूरत नहीं होती है। एक ऐसे प्रकार का कंप्यूटर जो डेटा स्टोरेज जो सिस्टम की सामान्य गति को बढ़ाने के लिए अक्सर इस्तेमाल किए जाने वाले प्रोग्राम के निर्देशों को स्टोर करता है। जो प्रोग्रामों के निर्देशों को जो स्टोर करता है वो होता है random access memory RAM. RAM volatile या अस्थायी मेमोरी है क्योंकि क्योंकि इसमें डेटा बनाए रखने के लिए लगातार पावर सप्लाई की क्या होती है, ज़रूरत होती है। तो ये मतलब यहाँ पे यूपीएस की आवश्यकता होती है किसमें, रैम में, यदि वोलेटाइल मेमोरी अस्थायी मेमोरी के लिए। सीपीयू द्वारा किस मेमोरी को सीधे ही उपयोग नहीं किया जा सकता, इसके बजाय इस मेमोरी को प्राप्त डेटा पहले से रैम में लोड होता है और फिर प्रोसेस में भेजा जाता है। तो एक सौ चौबीसवें का सही आंसर है यहाँ पे A, secondary memory. Secondary memory अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो सेकेंडरी मेमोरी को किस नाम से जाना जाता है, वो जाता जाता है एक्सटर्नल मेमोरी के नाम से। रैम के बारे में लिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो रैम जो होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है, रीड राइट मेमोरी होती है, वॉलेटाइल मेमोरी होती है या सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी होती है। तो यहाँ पे ये कह रहा है सही किससे नहीं माना जाता, तो एक सौ सही छब्बीस का सही आंसर होगा ए, सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी को नहीं माना जाता है। ई डी ओ रैम शब्द में ई डी ओ का पूर्ण नाम, तो मान लो यहाँ पे जो ई डी ओ की जो पूर्ण नाम जो है वो है यहाँ पे एक्सटेंडेड डेटा आउटपुट। रोम में स्टोर किए गए प्रोग्राम क्या कहलाते हैं? जो रोम में जो प्रोग्राम जो स्टोर किए जाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं यहाँ पे फर्मवेयर। रीड ओनली मेमोरी की विश, कौन सी विशेषता उससे उपयोग के लिए बनाती है? तो one twenty nine, one twenty nine का सही आंसर होगा बी, रोम में डेटा नॉन वोलेटाइल होता है, अर्थात बिना इलेक्ट्रिकल पावर के भी यह रहता है। नेक्स्ट, निम्न में से किसी यूवी रोशनी में रखकर मिटाया जा सकता है? तो यहाँ पे जो यूवी अल्ट्रा वायलेट जो होती है तो वो होता है यहाँ पे सी ई पी रोम। निम्नलिखित में से कौन ई पी रोम के बारे में सही नहीं है? तो 131 का आंसर हो गया डी, सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी। गतिभेद को समायोजित करने के लिए प्रयुक्त बफर को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे गति, यहाँ पे कह रहा है बफर को क्या कहते हैं गतिभेद समायोजित करने के लिए, तो 132 का सही आंसर है यहाँ पे ए, केस।
One thirty three, which of the following work on the principle of locality of reference. इनमें से कौन सा संदर्भ जो सिद्धांत पर कार्य करता है? तो सिद्धांत पे जो लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस जो होता है वो होता है यहाँ पे कैश मेमोरी। तो एक सौ तैंतीसवें का सही आंसर है यहाँ पे सी। नेक्स्ट, कैश मेमोरी तार्किक रूप से अव्यवस्थित होती है। तो एक सौ चौंतीसवें का सही आंसर है यहाँ पे A, CPU register and main memory. निम्नलिखित में से क्या संग्रहण युक्तियाँ मतलब स्टोरेज डिवाइसेस को सही क्रम में और सही साइज में अनुक्रम बढ़ते हुए क्रम में दर्शाना है। तो सबसे स्टोरेज जो हाई रहता है वो then one thirty five का सही आंसर है सबसे पहले रजिस्टर, फिर केस, फिर रैम, फिर हार्ड डिस्क। निम्न में से कौन सी मेमोरी सबसे कम एक्सेस समय है? तो सबसे कम एक्सेस समय जो होता है वो होता है यहाँ पे कैश मेमोरी में। सबसे वन थर्टी सेवन क्वेश्चन कि डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस एक जैसी तकनीक है जिसमें सीपीयू, तो direct memory access is technique where in the CPU. तो वन थर्टी सेवन का सही आंसर है यहाँ पे डी। यह निष्क्रिय है, डेटा ट्रांसफ़र में कोई भूमिका नहीं निभाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेमोरी के मामले में इसकी सबसे तेज से लेकर सबसे धीमी गति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है? तो मतलब तेज से धीमी गति में लेना है, तो सबसे जो फास्ट मतलब धीमी गति में लेना है तो वन थर्टी एट का जो सही आंसर है यहाँ पे कैश मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी और फिर सेकेंडरी मेमोरी। नेक्स्ट, कैश में से वर्ड को हटाते ही मुख्य मेमोरी को अर्धत मतलब अपडेट करने की विधि को क्या कहते हैं? तो यहाँ अपडेट करने की जो विधि को क्या कहा जाता है, यहाँ कहा जाता है write back. Next question, flash memory के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो यहाँ पे जो सही नहीं है वो है सी, यह एक सामान्य यांत्रिक डिस्क ड्राइव से अत्यधिक सस्ता है। वन फोर्टी वन, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य मेन मेमोरी के बारे में गलत है? तो यहाँ पे फॉल्स स्टेटमेंट बताना है मेन मेमोरी के बारे में। तो यहाँ पे यहाँ पे आंसर होगा बी, एक कंप्यूटर मेमोरी के बिना चल सकता है। वन फोर्टी टू, कौन सी मेमोरी एक्सटर्नल डिवाइस का प्रतिनिधित्व करती है? एक्सटर्नल डिवाइस जो होता है जो अपने बाहर लगता है, जो इंटरनल डिवाइस होता है जो क्या होता है कंप्यूटर के अंदर लगाया जाता है कैबिनेट के अंदर। तो यहाँ वन फोर्टी टू का जो सही आंसर होगा ए, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस, जिससे जैसा हार्ड डिस्क वगैरह है। तो ये जो हार्ड डिस्क होती है एक एक्सटर्नल भी होती है एक इंटरनल भी होती है। नेक्स्ट टू टाइप होते हैं। फोर्टी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सी क्रमिक एक्सेस मेमोरी है? सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी जो है वो कौन सी है वो बतानी है। तो सीक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी जो होती है वो है यहाँ पे मैग्नेटिक टेप। वन फोर्टी थ्री का सही आंसर है यहाँ पे डी।
Next question, A C D R W disc. तो C D R compact disc, R W का रीराइटेबल, तो मतलब इसको बार बार इरेज करके इसमें हम राइट कर सकते हैं। तो 144 का सही आंसर है यहाँ पे D, can be erase and rewritten. Which of the following usually possess maximum storage, निम्नलिखित में किससे सर्वाधिक भंडारण होता है? सर्वाधिक भंडारण जो होता है वो होता है हार्ड ड्राइव में। तो 145 का सही आंसर बी। हार्ड डिस्क के आंतरिक ट्रैक के घनत्व होता है, तो हार्ड डिस्क के आंतरिक ट्रैक के घनत्व को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर कहा जाता है सी मोर देन, अधिक होता है। निम्नलिखित में से कौन एक non volatile computer storage device है जिसमें उच्च गति से घूमती और चुंबकीय डिस्क या प्लेटें मौजूद होती है? तो यहाँ पे उच्च गति से घूमती है जो, उसका नाम है hard disk, hard disk drive, H double D. Hard disk drive की फुल फॉर्म क्या हो गई? Hard disk drive. Next, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? सी डी आर एक पुनर्लेखन डिस्क है जो पहले से रिकॉर्ड किए गए डेटा को मिटाकर नए डेटा को लिखने की अनुमति देता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट ट्रू है। फिर कह रहा है सी डी आर डब्ल्यू में आर डब्ल्यू का अर्थ है रीड एंड राइट, तो आर डब्ल्यू रीड राइट करता है तो ये भी सही है, तो इसका सही आंसर होगा बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है? तो सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस कौन कौन से है? तो यहाँ देख सकते हैं हार्ड डिस्क है सेकेंडरी स्टोरेज, फ्लॉपी डिस्क है और एक कॉम्पैक्ट डिस्क है। तो यहाँ पे वन, सेकेंड और फोर्थ, तो वन सेकेंड और फोर्थ, इसका सही आंसर हो गया one forty five, forty nine का A. Next, high definition video की रिकॉर्डिंग एंड री राइट और प्लेबैक को सक्षम करने के लिए निम्नलिखित में कौन सा ऑप्टिकल स्टोरेज यूज किया जाता है? हाई डेफिनेशन के लिए जो यूज किया जाता है ब्लू रे डिस्क। तो ब्लू रे डिस्क की जो कैपेसिटी होती है वो होती है ट्वेंटी फाइव जी बी से फिफ्टी जी बी। नेक्स्ट, एक 3.5 इंच फ्लॉपी में कितने आंकड़े जमा हो सकते हैं? तो 3.5 में कितने आंकड़े जमा हो सकते हैं? इनमें से कोई भी नहीं। तो फ्लॉपी डिस्क की जो कैपेसिटी होती है वो होती है 1.44। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा फ्लॉपी डिस्क का हिस्सा नहीं है? फ्लॉपी डिस्क का जो हिस्सा नहीं है वो बताना है। तो फ्लॉपी डिस्क का जो हिस्सा नहीं है वो है यहाँ पे ए एक्यूटर। 53, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑप्टिकल मीडिया का एक प्रकार है? तो ऑप्टिकल जो मीडिया होता है, तो ऑप्टिकल मीडिया के अंदर क्या क्या आता है वो बताना है यहाँ पे। तो इसका सही आंसर है यहाँ पे सी, सी डी, डी वी डी और ब्लू रे डिस्क तीनों है।
नेक्स्ट, तो अभी हम यहाँ पे 53 में देख सकते हैं सीडी की जो कैपेसिटी होती है वो होती है अपने सात सौ M B, D V D three point four seven G B से सोलह जी बी थी और ब्लू रे डिस्क पच्चीस जी बी से पचास G B. One fifty four optical disc का नया फॉर्मेट जो ब्लू रे डिस्क के नाम से जाना जाता है लोकप्रिय हो रहा है, यह एक परंपरागत डीवीडी से किस प्रकार भिन्न है? तो 154 का सही आंसर होगा यहाँ पे बी आंसर होगा, फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट और सेकंड। 155 चुंबकीय डिस्क की शक्ति निर्भर करती है, मैग्नेटिक डिस्क जो होती है डिपेंड होती है। तो 155 का आंसर होगा यहाँ पे D, number of sites, recording density और नंबर ऑफ ट्रैक। निम्नलिखित में से कौन सा इनपुट आउटपुट डिवाइस एक ब्लॉक डिवाइस है? तो यहाँ ब्लॉक डिवाइस जो होता है वो है यहाँ पे टैप ड्राइव। मेन मेमोरी और स्टोरेज में यह अंतर होता है कि मेमोरी डैश डैश होता है वो स्टोरेज डैश डैश। तो जो मेमोरी जो होती है, मेमोरी जो होती है वो होती है टेम्पररी और स्टोरेज जो होता है वो होता है परमानेंट। तो इसका सही आंसर है A. S S H D memory के संदर्भ में एस एस डी का पूर्ण नाम क्या होगा? तो 158 का जो सही आंसर है यहाँ पे C, solid state hybrid drive. 159 निम्नलिखित में से कौन भारित कोड है, वेटेड कोड जो होता है? तो 159 का सही आंसर है यहाँ पे डी, बी सी डी। और नेक्स्ट, खोज काल एवं बहुत समीक्षात्मक और छोटे होने पर किस प्रकार की मेमोरी का उपयोग किया जाता है? तो 160 का सही आंसर है यहाँ पे D, associative memory. One question, the quick repair job provide as an immediate solution to bug is called. तो बग को यहाँ पे क्या कहा जाता है? बग को जो कहा जाता है वो कहा जाता है पैच। तो इसका सही आंसर है ए। प्रोग्राम या इलेक्ट्रॉनिक निर्देशों के सेट को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है? तो 162 का सही आंसर होगा यहाँ पे डी, सॉफ्टवेयर। निरंतर सक्रिय सिस्टम प्रोग्राम प्रोसेस को क्या कहते हैं? तो सक्रिय सिस्टम या जो रनिंग जो प्रोग्राम जो होता है उसे क्या कहा जाता है? डीमन। विशिष्ट प्रतिबंध के आधार पर सॉफ्टवेयर को प्रयोग करने का कानूनी अधिकार निम्नलिखित द्वारा अनुदत्त होता है। तो स्पेसिफिक रिस्ट्रिक्शन जो गारंटेड जो होता है वो कौन सा होता है? सॉफ्टवेयर लाइसेंस। तो इसका सही आंसर है बी। बिल गेट्स ने 1975 में के साथ माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन को स्थापित किया था। तो किसे किया था यहाँ? पॉल जी एलन ने। कितनी भी संख्या के वर्णों का मिलान करने के लिए वाइल्ड कार्ड वर्ण को कौन सा होता है? तो यहाँ कह रहा है wild card character for matching any number of character. तो 166 का सही आंसर है यहाँ पे सी, एस्ट्रिक्स का चिन्ह।
निम्नलिखित में कौन सा सिस्टम हैंग का कारण नहीं है? तो 167 का सही आंसर है यहाँ पे सी, एक्सप्रेस पावर सप्लाई, अतिरिक्त बिजली की आपूर्ति। 168 एक फाइल को लोड करने और सेव एक ऐसा कार्य है जिसके द्वारा परफॉर्म किया जाता है, तो ये किया जाता है द ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में त्रुटियों को हटाना क्या कहलाता है? तो कंप्यूटर त्रुटियों को हटाना क्या कहा जाता है? डिबगिंग। तो यहाँ पे सही आंसर होगा सी। सेवेंटी क्वेश्चन, सॉफ्टवेयर कोड के त्रुटियों को जांचने की प्रक्रिया कहलाती है। तो सॉफ्टवेयर कोड को त्रुटियों की जांच की प्रक्रिया जो कहलाती है वो है यहाँ पे डीबगिंग। तो एक सौ सत्तर का सही आंसर है यहाँ पे डी। नेक्स्ट, सत्य या असत्य मतलब ट्रू या फॉल्स बताना है। तो यहाँ ट्रू एंड फॉल्स जो होगा, ऑपरेटिंग सिस्टम ये मानव द्वारा एक मशीन के बीच का इंटरफेस है। ऑपरेटिंग सिस्टम एक एप्लीकेशन प्रोग्राम। तो यहाँ देख सकते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, तो इसका मतलब फर्स्ट ट्रू है और सेकंड फॉल्स। तो फर्स्ट सेवेंटी वन का जो वन सेवेंटी वन का जो सही आंसर है ए। ऑपरेटिंग सिस्टम क्यू की अवधारणा का उपयोग निम्न में से किस कार्य में करता है? तो 172 का सही आंसर होगा यहाँ पे ए, फर्स्ट और सेकंड। कई प्रक्रिया को निष्पादित करते समय और कार्य क्रियान्वयन के मामले में एक हार्डवेयर डिवाइस के संबंध में। तो एक सौ बहत्तर का A. Next 173, which of the following is not an operating system. इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो नहीं है, डॉस ऑपरेटिंग है, लाइनक्स ऑपरेटिंग, विंडोज, ओरेकल नहीं है। ओरेकल जो होता है ये डेटाबेस सॉफ्टवेयर होता है। Next, operating system is a type of, operating system का एक प्रकार है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम का एक प्रकार जो है वो है सिस्टम सॉफ्टवेयर। 174 का सी। 175, the instant messaging application that comes in Windows operating system is called. तत्काल मैसेजिंग एप्लीकेशन जो कि विंडोज ओएस में आता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है यहाँ पे 175 का सही आंसर है A, Windows manager. Operating system based on Linux are, Linux पर आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम है। लिनक्स पर आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम जो है all of the above, Debian, Fedora, Ubuntu तीनों है यहाँ पे। डॉस का पूर्ण नाम, डॉस का disk operating system. 177, which of the following is not a hardware unit. इनमें से कौन सा जो है हार्डवेयर यूनिट नहीं है? तो हार्डवेयर यूनिट कौन सा नहीं है? Operating system. The basic requirement to run a computer, computer को चलाने के लिए मूलभूत आवश्यकता क्या होती है? कंप्यूटर को चलाने मूलभूत जो आवश्यकता होती है वो होती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं
ऑपरेटिंग सिस्टम। नेक्स्ट, निम्न में से कौन से कथन सही है? लिनक्स प्रणाली में file dot T X T और file dot T X T को अलग अलग फाइल का नाम माना जाएगा। विंडोज़ प्रणाली में file dot T X T को फाइल का नाम माना जाएगा। तो यहाँ पे एक सौ अस्सी का सही आंसर है यहाँ पे सी, फर्स्ट और सेकंड दोनों। Which of the following not a type of operating system, निम्नलिखित में क्या ऑपरेटिंग सिस्टम का एक प्रकार नहीं है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम का एक प्रकार नहीं है multi timing operating system. Which of this a concept of open source software, तो यहाँ पे ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर जो होता है वो कौन सा होगा? Proprietary software. Which among them is not a example of mobile operating system, तो इसमें से कौन सा एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो यहाँ मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो है फेडोरा, सॉरी उदाहरण नहीं है। तो एंड्रॉयड होता है, यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम बड़ा होता है, सेवेनियन होता है, लेकिन ये फेडोरा नहीं होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कमांड एक डिस्क में वॉल्यूम स्तर को निर्मित और संशोधित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो मतलब क्रिएट और मॉडिफाई करने के लिए। तो 184 का सही आंसर होगा यहाँ पे B, label dot E X C. One eighty four का सही आंसर है बी। नेक्स्ट, वर्तमान में मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड का स्वामित्व किसके पास है? तो एंड्रॉयड का स्वामित्व जो है वो किसके पास है? गूगल के पास। निम्न कथनों पर सत्यता का सबसे अच्छा वर्णन कौन सा विकल्प करता है? तो 186 का सही आंसर आएगा यहाँ पे ए, फर्स्ट गलत और सेकंड ट्रूथ। तो Windows and Linux system software है और वायरस ट्रोजन ये कीलॉगर सॉफ्टवेयर के उदाहरण है, लेकिन ये, ये जो होते हैं ये वायरस होता है। Which of the following function is are provided by operating system, परिचालन तंत्र द्वारा निम्नलिखित में से कौन से कार्य किए जाते हैं? 187 का सही आंसर है यहाँ पे डी, प्रोसेस, सिक्योरिटी और फाइल मैनेजमेंट, ये सभी कार्य किए जाते हैं। Personal computer basic input output system, तो बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जो है वो यहाँ पे रोम में संचित होता है। निम्नलिखित में कौन सा विकल्प कंप्यूटर बूटिंग प्रक्रिया का सबसे अच्छा वर्णन है? तो बूटिंग प्रक्रिया जो होती है वो बतानी यहाँ पे 189 का सही आंसर है यहाँ पे ये ऑपरेटिंग सिस्टम को हार्ड डिस्क से मुख्य मेमोरी में लाना और कंप्यूटर को उपयोगकर्ताओं के प्रोग्राम को निष्पादित निष्पादित करने के लिए तैयार करना। 90 पोस्ट, पोस्ट की फुल फॉर्म है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, तो इसके फर्स्ट है आंसर 190 का A. Next, booting computer system की वो प्रक्रिया है जिसमें जिसमें हार्ड डिस्क में मुख्य मेमोरी में ऑपरेटिंग सिस्टम को लाया जाता है। तो सही आंसर हो गया ए 191 का। 192 system running more than one process concurrently are called, एक से अधिक प्रक्रिया एक साथ चलाने को उससे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं multi processing.
ऑपरेटिंग सिस्टम के किस वर्ग में हार्डवेयर एक से अधिक प्रोसेसर रखता है? हार्डवेयर एक से अधिक प्रोसेसर जो रखता है वो होता है मल्टी प्रोसेसिंग। निम्नलिखित में से किस किस्म के परिचालन तंत्र में कई प्रयोक्ता एक समय में एक साथ कार्य कर सकते हैं? एक समय में एक साथ कार्य करने के लिए किसका यूज किया जाता है? Multi user operating system. 195 एक टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का प्राथमिक उद्देश्य है। टाइम शेयरिंग का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? कंप्यूटर के प्रत्येक उपयोगिता को द्रुत प्रतिक्रिया उपलब्ध करवाना। तो यहाँ provide a fast response to each user of the computer. सही आंसर होगा बी वन नाइन्टी फाइव का। Which of the following is a real time operating system? तो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें से कौन सा है वो बताना है। 196 का सही आंसर है डी एन एक्स। लिनक्स एक पोर्टेबल ऑपरेटिंग सिस्टम है। निम्न में से कौन सा लिनक्स पोर्टेबिलिटी सुविधा का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो 197 का सही आंसर है ए, लिनक्स विभिन्न प्रकार के हार्डवेयर पर काम कर सकता है। The command is create a new directory in Linux. तो लिनक्स की नई डायरेक्टरी कमांड कौन सा है वो बताना है। तो 198 का सही आंसर होगा B, M K D I R. Linux is, Linux क्या है, लाइनक्स क्या है यहाँ पे 199 का सही आंसर है यहाँ पे D, system software. Linux is a popular web server set of program LAMP where is stand. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोग्राम एक लोकप्रिय वेब सर्वर सेट है। तो यहाँ दूसरे का सही आंसर होगा यह Apache. What is the mascot of Linux operating system? Linux operating system का शुभांकन किया है तो इसका किया था यहाँ पे पेंगुइन ने। यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम वर्ष 1917 के दशक के किसके द्वारा विकसित किया गया था? ये किया गया था बेल लैब्स में।
यूनिक्स जो होता है मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। Second question, the Unix operating system is written in. Unix operating system को किसने लिखा जाता है? तो ये जो यूनिक्स जो लिखा जाता है वो लिखा जाता है सी में। Next, Unix is a operating system and Windows 2007 is a operating system. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तो यूनिक्स जो होता है मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है और जो विंडोज सेवन होता है वो सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम। तो 25 का सही आंसर बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित कमांड का आउटपुट क्या होगा डॉलर सी डी का? तो यहाँ टू टू जीरो सिक्स का जो आंसर होगा A, return to home directory. Next, DOS command में ग्रेटर चिन्ह किसके लिए प्रयुक्त होता है? और डॉस कमांड में ग्रेटर जो होता है वो होता है रीडायरेक्ट आउटपुट के लिए। सही आंसर सी।
M S DOS is a operating system that support user and thread. M S word DOS एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो उपयोगकर्ता और थ्रेड को सपोर्ट करता है। तो इसका सही आंसर होगा बी, सिग्नल, सिंगल, प्रोसेस और सिंगल। तो यहाँ पे next computer Yosemite, Mavericks, mountain lion, snow leopard, leopard, tiger panther, jaguar, puma और चीता किसके संदर्भित करते हैं? तो ये जो करते हैं ये करते हैं मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के। डिस्क शेड्यूलिंग एल्गोरिथम में फिफो का मतलब क्या होता है? फिफो जो होता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। इसका सही आंसर होगा B. Next virtual memory is a, virtual memory क्या होती है? तो वर्चुअल मेमोरी जो होती है असीमित क्षमता की वॉलेटाइल मेमोरी। तो volatile memory of unlimited capacity. Convert high level language into machine language and execute it one go. उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है और एक बार में ही निष्पादित कर देता है। क्या कर देता है? कंपाइलर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा एक हार्डवेयर नहीं है? तो इसमें से जो हार्डवेयर नहीं है वो बताना हार्डवेयर असेंबलर। कंपाइलर का भाग नहीं है, कंपाइलर का भाग कौन सा नहीं है यहाँ पे? लिंकर नहीं है। तो इसका सही आंसर होगा D. Two fifty question, in operating system compiler parallels R T L stand. R T L की जो स्टैंड जो फुल फॉर्म जो होती है वो होती है run time library. Next question sixteen, एक इंटरप्रेटर मशीन कोड में प्रोग्राम का अनुवाद करता है। Interpreter translate program into machine code. तो क्या करता है यहाँ पे? One time at a time, one line at a time. एक इंटरप्रेटर मशीन कोड में प्रोग्राम का अनुवाद करता है। तो टू सेवेंटी का क्वेश्चन भी जो इसका आंसर होगा वो भी होगा C, one line at a time, same question repeat हो गया। Next, word processing, spreadsheet and photo editing are example of. तो ये सारे जो होते हैं क्या होता है? Application software. Next, application software को निम्नलिखित विभिन्न उद्देश्य हेतु प्रयोग किया जा सकता है। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का कहाँ कहाँ पे यूज होता है वो बताना। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का ये बिजनेस टूल के लिए, फैसिलिटीज टू कम्युनिकेशन के लिए, तो यहाँ फर्स्ट और सेकंड, तो इसका सही आंसर है A. Which of the following software collect information from computer and transmit it man in the middle. निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर कंप्यूटर की जानकारी एकत्रित करता है और मैन इन द मिडल संचालित करता है? क्या करता है? Spyware. Next, which of this not database management system. इनमें से कौन सा एक डेटाबेस मैनेजमेंट प्रणाली नहीं है? तो कौन नहीं होता है यहाँ पे? तो यहाँ देख सकते हैं डी, के एस ओ कॉस्मोस।
What is collection of interrelated data and set of program to access to those data. तो 222 का जो सही आंसर होगा यहाँ पे सी, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। निम्नलिखित में क्या एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? इसमें से जो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर जो है वो कौन सा? हैंग आउट जो होता है, जो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है। बाकी वाले सारे एंटीवायरस, ये कह रहा है निम्नलिखित में क्या एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? तो यहाँ पे सॉरी, यहाँ एंटीवायरस जो सॉफ्टवेयर जो होगा इसका जो सही आंसर है वो है अवीरा। अवीरा एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा डीबीएमएस सॉफ्टवेयर नहीं है? डीबीएमएस सॉफ्टवेयर जो नहीं है वो बताना है। तो ऑरेकल डीबीएमएस सॉफ्टवेयर होता है, सेब एस भी होता है, एसक्यूएल भी होता है। तो कोबोल एक क्या है? लैंग्वेज है। तो टू टू फोर का जो आंसर है सी होगा। नेक्स्ट, की फील्ड की प्राथमिक विशेषता यह होनी चाहिए कि यह विशिष्ट हो। तो यहाँ यूनिक जो होगा इसका आंसर होगा टू ट्वेंटी फाइव का। R D R D B M S data is store in R D B S में डेटा कहाँ संग्रहित होता है? दो सौ छब्बीस का सही आंसर है सी, टेबल्स के अंदर। Which of the following not a table relationship. निम्नलिखित में कौन तालिका संबंध नहीं है? तालिका का संबंध जो नहीं है वो कौन सा है? आउट टू की। निम्नलिखित में कौन सा विकल्प निर्दिष्ट करता है कि किसी एंटिटी की कितनी अवस्थाएं किसी अन्य एंटिटी के एक अवस्था से संबंधित हैं? तो दो सौ अट्ठाईस का, दो सौ अट्ठाईस का जो सही आंसर होगा cardinality. Next, the row of the table is now, तालिका की पंक्ति कहलाती है। तालिका की जो पंक्ति कहलाती है वो कहलाती है रिकॉर्ड। निम्नलिखित में से कौन सा एक मान्य रिलेशन ऑपरेशन नहीं है? तो ऑपरेशन कौन सा नहीं है यहाँ पे? डिलीट। एक रिलेशनल डेटा मॉडल में निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा वर्णन करता है कि क्वेरी करने के लिए डेटा को जोड़ तोड़ कैसे की जा सकती है? जोड़ तोड़ की जाती है ऑपरेशन के द्वारा। तो इसका सही आंसर है डी। उपयोगकर्ता किसी विशिष्ट उपयोगकर्ता या भूमिका में विशेष अधिकारियों को हटाने के लिए निम्नलिखित में कौन सा कमांड उपयोग किया जाता है? हटाने के लिए जो कमांड यूज किया जाता है वो रिवोक। डेटा मॉडलिंग में निम्नलिखित में कौन एक एंटिटी के रूप में नहीं माना जाता है? एंटिटी के रूप में जो नहीं माना जाता वो वो है स्पीड। एक संबंध डेटाबेस में डेटा रेडिडेंसी को कम करने की प्रक्रिया को कहा जाता है। क्या कहा जाता है यहाँ? नॉर्मलाइजेशन। डेटाबेस में डेटा के लिए भौतिक भंडारण की प्राथमिक इकाई है। 235 का जो सही आंसर है यहाँ पे ए टेबल।
CAD stand for, CAD की जो कंप्यूटर एडेड डिजाइन, इसका सही आंसर है ए। 237, नोटपैड में अगले शब्द की शुरुआत में कर्सर और स्थानांतरित करने के लिए कौन से शॉर्टकट की यूज की जाती है? तो ये कह रहा है move the cursor the beginning of the next word. तो यहाँ थर्टी टू थर्टी सेवन का जो सही आंसर है यहाँ पे D, control plus right arrow. A S P in computer science stand, A S P के पूरा नाम क्या है? ए एस पी का जो पूरा नाम है वो है एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडर। तो 238 का सही आंसर बी। ए पी आई का पूरा नाम, तो ए पी आई का जो पूरा नाम है वो है यहाँ एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस। जी I S का पूरा geographic information system, geographical information system. 241, example of general purpose software, general purpose software कौन सा है यहाँ पे? All of this, M S Word, Excel और फोटोशॉप। करने का प्रयोग करके बनाए गए प्रलेख में वर्तमान समय और दिनांक प्रविष्ट करने के लिए शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। नोटपैड में जो आपको समय एंड दिनांक शॉर्टकट की जो यूज की जाती है वो है यहाँ पे एफ फाइव। नेक्स्ट, नोटपैड में फाइंड एंड रिप्लेस के लिए किस शॉर्टकट की का यूज किया जाता है? तो 243 का जो आंसर है यहाँ पे सी। तो फाइंड एंड रिप्लेस के लिए जो शॉर्टकट की यूज की जाती है कंट्रोल एच, और फाइंड के लिए control F, control S, save के लिए कंट्रोल आर, राइट अलाइनमेंट के लिए। Next question, the Microsoft Paint program is used, Microsoft Paint program का यूज किया जाता है ड्राइंग एंड पिक्चर बनाने के लिए। Next question, Microsoft Access database में कौन सा विकल्प लक्ष्य मतलब ऑब्जेक्ट उपलब्ध कराने वाला सॉफ्टवेयर पैकेज कहलाता है? तो यहाँ 245 का जो सही आंसर है रूप मतलब फॉर्म। नेक्स्ट, एम एस पेंट में मेन्यू में टेक्स्ट टूल विकल्प को उस अक्षर मिला है, तो यहाँ 246 का सही आंसर होगा डी, जो होगा A. Next, software package which provide advertisement is called, विज्ञापन उपलब्ध कराने वाला सॉफ्टवेयर कौन सा है? तो वो होता है यहाँ पे एडवेयर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 247 का सही आंसर है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेक्स्ट को टाइप करते समय जब सही मार्जिन का सामना करना पड़ता है तो इंसर्ट पॉइंट ऑटोमेटिकली टेक्स्ट के शुरुआत में वापस आ जाएगा, इस फ्रेम को कहा जाता है। इस फ्रेम को क्या कहा जाता है? Word wrap. नोटपैड में सहायता विकल्प का प्रयोग करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज किया जाता है? तो हेल्प के लिए जो यूज किया जाता है, सहायता मतलब यहाँ पे हेल्प है, तो इसका सही आंसर है डी। और एफ टू रीनेम के लिए होता है। और यहाँ से आप देख सकते हैं कंट्रोल के साथ यदि एफ टू दबाते हो तो प्रिंट प्रीव्यू के लिए। Next question, M S Paint में विविध प्रकार के कितने पेंट ब्रश होते हैं? तो यहाँ पेंट ब्रश जो होते हैं वो होते हैं यहाँ पे nine. Two fifty one, disk cleanup tools is, disk cleanup tools एक है, तो डिस्क क्लीनअप जो टूल्स जो होता है ये होता है यहाँ पे utilities. Two fifty two, एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जो मेमोरी के अनावश्यक फ्रैगमेंट को पहचानता है और डिस्क स्पेस को पुनर्व्यवस्थित करता है ताकि ऑपरेशन इष्टतम ढंग से हो सके, वो कहलाता है। तो वो होता है यहाँ पे disk defragmenter. Next, which of the following not antivirus software, इसमें से कौन सा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है? तो यहाँ कोबोल जो होती है ये लैंग्वेज होती है, तो बाकी वाले जो है एंटीवायरस के नाम है। 254 antivirus software must be regularly updated. तो एंटीवायरस रेगुलर अपडेट के लिए क्या होगा यहाँ पे, new viruses will not be recognise, नए वायरस ज्ञात नहीं हो पाएंगे। इसका सही आंसर है ए। नेक्स्ट, एक मेलवेयर जो गुप्त रूप से उपयोगकर्ताओं के बारे में उनकी सहमति के बिना जानकारी एकत्र करता है, तो सहमति के बिना जो होता है वो होता है स्पाईवेयर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का प्रकार नहीं है? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का प्रकार नहीं है browser. Next, a set of instruction is called, उसे हम क्या कहते हैं? प्रोग्राम। 257 का डी। नेक्स्ट, एक कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट द्वारा सीधे ही संचालित किए जाने वाले निर्देशों का सेट जो होता है, डायरेक्ट जो होता है वो होता है मशीन लैंग्वेज। नेक्स्ट, मशीनरी भाषा के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो 259 का सही आंसर है यहाँ पे ए, मशीन भाषा पर निर्भर है। नेक्स्ट, निमोनिक्स कोड या फिर ब्रैकेट में जो लिखा है सिंबॉलिक कोड के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो निमोनिक्स कोड का जो सिंबॉलिक रूप में प्रयोग जो किया जाता है तो इसका जो सही आंसर होगा बी, असेंबली लैंग्वेज। निम्नलिखित में कौन सा एक समय में उच्च स्तरीय लैंग्वेज प्रोग्राम के कथन के संबंध रखता है और मशीन निर्देश में अनुवाद तुरंत क्रियान्वित होता है? तो तुरंत जो क्रियान्वित होता है वो होता है यहाँ इंटरप्रेटर। सही आंसर सी। 262। असेंबलर का कार्य क्या है? तो असेंबलर का जो कार्य होता है असेंबली भाषा में यंत्र भाषा में परिवर्तित करना। असेंबली भाषा के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? असेंबली भाषा में कौन सा कथन सत्य है? असेंबली भाषा मशीन पर निर्भर कर होती है। तो सही आंसर है A. The first programming language, प्रथम प्रोग्रामिंग भाषा कौन सी थी? प्रथम प्रोग्रामिंग भाषा जो थी 264 का सही आंसर है यहाँ पे B Fortran. Fortran is, Fortran कौन सी लैंग्वेज है वो बताने, तो फोर्ट्रान जो होती है वो हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है। Which of the following is scientific computer language, निम्नलिखित कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा जो है वो है फोर्ट्रान।
नेक्स्ट 267, उच्च स्तरीय भाषा के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो हाई लेवल लैंग्वेज के बारे में जो कथन ट्रू है वो बताना है। 267 का सही आंसर हो गया B, high level language is machine independent. Next, C programming भाषा डेवलप बाय, तो सी प्रोग्रामिंग भाषा किसने डेवलप की थी? डेनिस रिची ने। एक सोर्स प्रोग्राम है, तो एक सोर्स प्रोग्राम जो होता है एक मशीनी भाषा ये जैसे, तो इसका आंसर सही होगा इनमें से कोई नहीं। Which programming language is develop by James A Gosling? James Gosling ने जो प्रोग्रामिंग भाषा का डेवलप किया था वो थी ए एस पी। तो टू टू सेवनटीन का जो सही आंसर है यहाँ पे B. Prolog is a, Prolog है तो ये जो होती है ये प्रोसीडर लैंग्वेज होती है, मतलब प्रक्रियात्मक भाषा। Next, computer language COBOL is appropriate for, computer भाषा कोबोल किसके लिए उपयोगी है? कोबोल जो होती है वो कॉमर्शियल पर्पज के लिए उपयोगी है। किसी कंप्यूटर प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्राय कौन सी होती है? बच्चों द्वारा, तो बच्चों के लिए जो भाषा जो यूज की जाती है वो होती है यहाँ पे Logo. Next 274, which company develop Hack programming language? Hack programming भाषा को किस कंपनी ने विकसित किया था? तो किसने किया था यहाँ पे? फेसबुक ने। तो 274 का सी। नेक्स्ट, 1949 में इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर के लिए कौन सी प्रथम कंप्यूटरीकृत भाषा विकसित की गई थी? 275 का सही आंसर है यहाँ पे ए, शॉर्ट कोड। निम्न विगत असंगत बताना है, तो Oracle, M S dot, Windows या एन एस। तो ऑरेकल एक डेटाबेस सॉफ्टवेयर होता है, एम एस डॉस, विंडोज और ये सारा जो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसका सही आंसर होगा A. 77, which of the following language is use to access database from database? कि एक डेटाबेस डेटा प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित कौन सी लैंग्वेज का उपयोग किया जाता है? तो 277 का सही आंसर है A, S Q L, structure query language. Next, निम्नलिखित में से एक किलोबाइट का सही मूल्य क्या होता है? तो एक किलोबाइट का होता है 1024 बाइट्स, लेकिन यहाँ पे जो 278 का जो सही आंसर होगा यहाँ पे फिर बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा एक एम बी का सही मूल्य है? एक एम बी का जो सही मूल्य है वो है यहाँ पे 279 का सही आंसर होगा सी, 10 लाख बाइट्स। निम्न माप को स्मृति की उच्चतर इकाइयों को व्यवस्थित करें। उच्चतर यहाँ पे कहता है लोअर टू आपको क्या लेके जाना है, हाई लेके जाना है। तो लोअर जो होगी यहाँ पे सबसे टेराबाइट, तो यहाँ सबसे हम देख सकते हैं तो 280 का जो सही आंसर होगा ए, तो ए सी बी, दो सौ अस्सी का सही आंसर क्या हो गया ए। तो यहाँ गीगाबाइट, फिर टेराबाइट, टेराबाइट के बाद यहाँ पे आ जाएगा पेटाबाइट, पेटाबाइट के जस्ट बाद में आ जाएगा एक्साबाइट, एक्साबाइट के बाद जेटाबाइट। नेक्स्ट 281, निम्नलिखित का सही मिलान कीजिए। तो यहाँ पे ये मिलान करना है आपको, तो 281 का जो सही आंसर होगा यहाँ पे सी होगा। 282 निम्न में से डेटा मापने की सबसे बड़ी यूनिट, डेटा मापने की जो सबसे बड़ी यूनिट वो है एक्साबाइट। भंडारण की इकाइयों में एक जेटाबाइट किसके बराबर होता है? तो यहाँ 283 का सही आंसर है C, both A and B दोनों। वन गीगाबाइट लगभग है, तो वन गीगाबाइट जो होता है वो होगा यहाँ वन इंटू टेन की power six bytes. One terabyte equivalent, तो टू एटी फाइव का सही आंसर है सी, टू की पावर ट्वेंटी गीगाबाइट्स। तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।